Hello students, welcome to the selection campus. आज का जो बच्चों एडिटोरियल है देखिए उसका टाइटल क्या है, Talent and recognition. अभी देखो सरकार ने फैसला लिया है कि कुछ जो साइंस के ऊपर अवार्ड दिए जाता है, जिसने साइंस की फील्ड में अच्छा काम किया है या जो भी है, उसमें कुछ अवार्ड्स की कटिंग करेंगे हम। कटिंग करने का मतलब है कम अवार्ड्स करेंगे, इससे खर्चा बहुत होता है, कॉस्ट कटिंग करना चाह रहे हैं। और इसमें डिबेट उठकर खड़ी हो गई है, एडिटोरियल वाले भी थोड़ा क्रिटिकल हो रहे हैं इस वे में कि साइंस में अवार्ड लेना बड़ा मुश्किल होता है, कोई लक बाय चांस किसी को मिलता है, बहुत मुश्किल से कोई चंद्रशेखर या कोई आइंस्टाइन बनता है, बाकी फील्ड में तो बन जाते हैं। और अगर आप ऐसे अवार्ड के क्या कहते हैं नहीं दोगे तो लोगों का वैसे ही मनोबल टूट जाएगा और वो आगे इस फील्ड में काम ही नहीं करेंगे। तो ये थोड़ा सा गलत स्टेप है सरकार का, इस पर सोचना चाहिए। इसी के ऊपर ये एडिटोरियल है। जो भी वर्ड इंपॉर्टेंट आएंगे बच्चों नोट करते चलिएगा, ठीक है, और ख़ुद भी उसे सर्च कीजिएगा, रीड कीजिएगा इस एडिटोरियल को पहले और फिर देखिए क्या डिफरेंस है जो हमने पढ़ाया है। चलिए बच्चों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं the selection campus, और आप टेलीग्राम का ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं the selection campus नाम से, जिसमें आप कोई डाउट पूछ सकते हैं। ऐप में आपको इंग्लिश ग्रामर का कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Talent and recognition नाम दे दिया, हेडिंग टैलेंट। और रिकॉग्निशन का मतलब क्या होता है? रिकॉग्निशन का मतलब किसी को कहते नहीं है इसको इस चीज़ के लिए रिकॉग्निशन मिला है। रिकॉग्निशन का मतलब रिस्पेक्ट, एडमायर किया गया है, उसको अवार्ड देंगे, ठीक है। On reducing number of science award, जो साइंस के ऊपर अवार्ड है उसको कम करने की इन्होंने ठानी है कि कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट देंगे हम, बाकियों को नहीं देंगे, ऐसा कुछ करना चाह रहे हैं ये। Awards in science are a source of encouragement, जो साइंस में अवार्ड दिए जाते हैं एक वो सोर्स होता है इनकरेजमेंट का, लोग इससे इनकरेज होते हैं, मतलब कुछ करने के लिए वो हो जाते हैं कि भाई हम चलो करना चाहिए, मोटिवेशन मिलता है। And should not be cut down, ठीक है। अवार्ड्स इन साइंस जो है आर ए सोर्स, अवार्ड्स की वह भाई आर, और अवार्ड्स के लिए आ रहा है शुड, ठीक है, दोनों क्लोज को ये जोड़ रही है एंड लगा के, और ये नहीं कट किए जाने चाहिए, कम नहीं करे जाने चाहिए, रिड्यूस नहीं किए जाने चाहिए, cut down means. The centre है decided that awards, prizes and fellowships, centre decide कर चुकी है कि अवार्ड्स हैं, प्राइजेस एंड फेलोशिप्स है। फेलोशिप का मतलब पता कई होता है, एक तो भाईचारा होता है, एक फेलोशिप का मतलब होता है अगर आपको कुछ पैसे दिए जाएं, स्कॉलरशिप दी जाए ताकि आप एडवांस कोर्स पढ़ सको, डिग्री हासिल कर सको, कुछ एडवांस में रिसर्च कर सको। तो जो सेंटर ने डिसाइड किया इन तीनों के ऊपर बाय वेरियस मिनिस्ट्री, ये जो अवार्ड, प्राइजेस और फेलोशिप दिए जाते हैं अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ के द्वारा, डिपार्टमेंट्स और डिपार्टमेंट्स के द्वारा नीड, अब ये नीड की वर्ब क्या है, ये सारे अवार्ड्स, प्राइजेस एंड फेलोशिप्स, इसी की वर्ब है नीड, ठीक है। ये ज़रूरत है इसमें एक होलसेल रीलुक की। होलसेल का मतलब क्या होता है, लार्ज अमाउंट में कोई चीज़ बिक रही हो, होलसेल रीलुक दोबारा चेक करो कि इसमें होलसेल कंप्लीटली रीलुक की ज़रूरत है, बहुत लार्ज अमाउंट में इसकी देखने की ज़रूरत है, जो भी ये दिए जा रहे हैं इसको चेक करो, ज़्यादा बिना बात का खर्चा तो नहीं हो रहा है, ये सरकार ऐसे कर रही है। The ministry of home affairs, जो होम अफेयर्स की मिनिस्ट्री है, which is executive this directive. Execute का मतलब क्या होता है, मतलब जो इसको एक्शन लेगी इसके ऊपर, जो जिसने ये डायरेक्टिव को एग्जीक्यूट किया, एग्जीक्यूट का मतलब है इस पर इफेक्ट में लाया है, डायरेक्टिव मतलब इस ऑर्डर को, इस ऑफिशियल ऑर्डर को।
हैज़ मूव्ड, मूव कर चुकी है much beyond its usual remit, अपनी रेमिट से ज़्यादा आगे भाग गई है। रेमिट के दो मीनिंग होते हैं, एक तो रेमिट अगर वर्ब हो या तो नाउन है, देखो यूजुअल एडजेक्टिव के बाद एक रेमिट वर्ब होती है, इसका मतलब होता है रेमिटेंस सुना होगा, विदेश से पैसा भेजना। एक रेमिट का मतलब माफ़ कर देना होता है, सजा या लोन। यहाँ रेमिट का मतलब है अपनी बाउंड्री या रिस्पॉन्सिबिलिटी या अथॉरिटी से आगे निकल जाना, क्योंकि होम मिनिस्ट्री का काम होता है भाई कुछ जो उसमें अवार्ड्स देना, सिर्फ साइंस में अवार्ड देने में इनका क्या काम है। होम मिनिस्ट्री अवार्ड दे सकती है जैसे डिफेंस क्षेत्र में gallantary awards जिसे कहते हैं, वीरता अवार्ड्स, तो ये और पुलिस को दे सकती है। तो कह रहे हैं ये अपनी लिमिट से ज़्यादा काम कर रही है। यूजुअल रिमिट है, रेमिट है जो इसकी अवार्ड्स, लिमिट भी कह सकते हो रेमिट को, अवार्ड्स देने की जो पुलिस ऑफिसर और गैलेंट्री मेडल दी जाती है। एंड इरप्टेड इनटू, और ये कूद पड़ी है, इरप्टेड इनटू का मतलब सडनली कहीं पर एंटर कर जाना। इरप्टेड इनटू कहाँ कूद गई है, इरप्ट कर गई है world of scientific and medical research में भी कूद गई है भाई। इनको क्या हक है यहाँ कूदने का, ये किसी और का डिपार्टमेंट ऐसे कह रहे हैं, बस सिंपल ये। India scientific ministry recently made presentation to the union home secretary. India की जो साइंस की मिनिस्ट्री है उसने प्रेजेंटेशन दी है, पीपीटीसी बना के दी है यूनियन होम सेक्रेटरी अजय भल्ला को ऑन अवार्ड, जो अवार्ड दिए जाते हैं साइंटिस्ट को different stages of their career, जो अलग अलग स्टेजेस पे उनके करियर पे दिए जाते हैं। ये स्टेज है तो ये दे दिया, ये है तो ये दे दिया। इनको पूरी प्रेजेंटेशन उन्होंने होम मिनिस्टर को सौंप दिया, होम सेक्रेटरी को अजय भल्ला जी को। ठीक है, और क्या कह रहे हैं scientific ministry, they also had to list out, इनको दे इसी के लिए आया ये मिनिस्ट्रीज़ के लिए, साइंटिफिक मिनिस्ट्रीज़ के लिए, इनको एक और लिस्ट भी बनानी थी, which were national awards and which were funded out of private endowments. कौन से नेशनल अवार्ड है जिस पे सरकार खर्चा करती है और कौन से हैं जिसे प्राइवेट इंडस्ट्री इंडाउमेंट करती है। इंडाउमेंट का मतलब है डोनेशन देती है ताकि सपोर्ट हो सके लोगों का। ठीक है, कोई भी जैसे महिंद्रा अंबानी जो भी है प्राइवेट लोग हैं, ये दे दे पैसे, ये इसने कुछ अच्छा काम किया है, तो इसकी भी एक लिस्ट बनानी थी। दो का मतलब देखो कॉन्ट्राडिक्शन दिखाएगा, हालांकि मेहनत की फेल हो गया, ये यूज़ होगा कहीं ना कहीं देखना। Though a final call is yet to be taken, अभी फाइनल कॉल इस पर लेनी बाकी है, फाइनल डिसीजन तो नहीं लिया है। The quorum, quorum का मतलब होता है एक सिलेक्टिव ग्रुप, कुछ लोगों को उठाया और वही डिसीजन लेंगे ग्रुप। तो इसके बता रहे हैं अभी कोरम, किसका कोरम कह रहे हैं, अभी फाइनल डिसीजन लेना बाकी है। The quorum and this consisted of, ये ये डैश लगा के इस कोरम के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रखी है, जब तक ये डैश खत्म नहीं हो गया। ये देखो यहाँ खत्म हुआ है। कह रहे हैं ये जो दो कोरम है this consist, इसमें कौन कौन कंसिस्ट करते हैं, कौन है इसके अंदर कंसिस्ट होगा मतलब किसी के अंदर होना, अगर यहाँ कंप्राइज होता तो यहाँ ऑफ ना आता। ठीक है, इसके अंदर कौन है, सेक्रेटरीज हैं और हेड ऑफ है ईच ऑफ दिस मिनिस्ट्री. ठीक है, एक तो सेक्रेटरीज की ये इसमें जो ग्रुप है सेक्रेटरीज का है और हेड हैं जो इस मिनिस्ट्री के, सेक्रेटरी जो भी डिपार्टमेंट के हो गए, ठीक है, और जो भी हेड हैं इस मिनिस्ट्री के और उनके जो सेक्रेटरी हैं उनकी एक ये जो सिलेक्टिव डिसीजन रहेगा। ठीक है, अभी फाइनल डिसीजन लेना बाकी है। जो दो क्वारम है, जो सिलेक्टिव ग्रुप बनाया गया है, जो डिसीजन लेंगे इसके ऊपर, जिसके अंदर कौन कौन है, सेक्रेटरी है और हेड है मिनिस्ट्री के, वाज ऑफ द ओपिनियन.
इनका ओपिनियन क्या था? That most awards ought to be done away with, बहुत से अवार्ड्स को हमें डन अवे विद कर देना चाहिए। डन अवे विद का मतलब होता है छुटकारा पा लेना, मतलब ख़त्म कर देना, एंड कर देना। And ministers could either retain only some of the national awards and the ministry है, मिनिस्ट्री के लिए लिख रखा है, मिनिस्ट्रीज, मिनिस्टर नहीं, मिनिस्ट्री कुड ईदर, मिनिस्ट्री क्या कर सकती है, फ्यूचर की बात करता है, कुड वीमन क्या कर सकती है, या तो रिटेन, रिटेन का मतलब प्रिजर्व करना, बनाए रखना, कुछ नेशनल अवार्ड्स को बना, बना बचाए रख सकती है और बाकियों को डन अवे विद मतलब हटा देगी, और इंस्टीट्यूट कर सकती है वन और two high status award. Institute का मतलब सिंपल है कि मतलब कोई चीज़ ऑर्गेनाइज करना, इंस्टीट्यूट करना, बनाना, नया डिसीजन लेना, कुछ भी ऑर्गेनाइज करना, और एक दो हाई स्टेटस के अवार्ड रख सकती है और ये डिसाइड करेगी या तो retain, could retain only some of the national awards, या फिर इंस्टीट्यूट कह रहे हैं कुछ नेशनल अवार्ड को रिटेन कर सकती है, या फिर कुछ इंस्टीट्यूट कर सकती है, ऑर्गेनाइज कर सकती है, बनाए रख सकती है, ठीक है, दो तीन हाई स्टेटस के अवार्ड को और बाकियों को ख़त्म कर दे भाई। तो ये ठीक है, वाज ऑफ द ओपिनियन किसके लिए आ गया ये? द क्योरम के बाद तो सारी क्योरम के लिए एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी ना, ये क्योरम से यहाँ से यहाँ तक। अब ये जो कह रहे हैं the quorum was of the opinion, इनका ओपिनियन था ये जो क्योरम, एक अच्छा वर्ड मिल गया ना आपको, सिलेक्टिव ग्रुप, कुछ group. The rationale for pruning, pruning का मतलब क्या है? रैशनल का मतलब डिसीजन, कुछ करने के पीछे आपका कारण क्या, उद्देश्य क्या है। रैशनल मतलब decision for doing something. For pruning, pruning का मतलब होता है जैसे ट्री की ब्रांच काट देना, कम कर देना ताकि एक शेप अच्छी मिल जाए। तो ये कह रहे हैं जो रैशनल है इसके पीछे का कारण है फॉर प्रूनिंग का। प्रूनिंग एक वर्ड अच्छा आ गया, प्रूनिंग का मतलब होता है कट, किसी का कुछ पार्ट काट देना, रिड्यूस कर देना। तो कह रहे हैं जो इन्होंने रीज़न दिया ना फॉर प्रूनिंग का, मिस्टर बिरला हैज सेड, इन्होंने क्या कहा, follows from a vision of PM Narendra Modi. कह रहे हैं हम फॉलो कर रहे हैं इनका जो विजन है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जो एम है रिगार्डिंग, किसका regarding, transformation of the award ecosystem, जो इकोसिस्टम एटमॉस्फेयर है, पूरा इन्वायरमेंट है, उसको ही हम ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं। 2018 में क्या कह रहे हैं मिस्टर मोदी ने क्या कहा था, his government had modified the system of the Padma awards, कि इनकी गवर्नमेंट मॉडिफाइड कर चुकी थी उस टाइम padma awards का इकोसिस्टम, एंड इंश्योर्ड इट, और एक सुनिश्चित किया, प्रोमिस किया था क्या, रिकॉग्नाइज करेंगे हम साधारण लोगों को जो सेल्फलेस वर्क कर रहे हैं, बिना सेल्फिशनेस के अपने काम कर रहे हैं, मतलब कोई सेल्फिश नहीं है, देश की सेवा कर रहे हैं, rather than well known personalities who repeatedly bag them, जो बार बार हासिल करते हैं। बैग का एक तो नाउन होता है, बैग टांगते हो, जो एक बैग वर्ब होती है जिसका मतलब होता है झपट्टा, कैच, कैप्चर, बार बार जो वही बैग कर रहे हैं उन्हीं को मिल रहा है। तो ये कह रहे हैं हमने पद्मा अवार्ड उनको देना शुरू कर दिया, साधारण से लोग आपने देखे होंगे जो बेचारे गरीब तबके हैं, जो साधारण सा काम कर रहे हैं, सेल्फलेस वर्क कर रहे हैं, उनको देना शुरू कर दिया है। किसकी बजाय, जो बार बार उन्हीं को देते रहे, उन्हीं को देते रहे हर साल। इससे अच्छा इन्होंने नए नए लोगों को लिया है, हम इकोसिस्टम चेंज करना चाहते हैं, ये कह रहे हैं, ठीक है। और मोदी जी का विजन है, ये बता रहे हैं।
द अवार्ड्स, अवार्ड्स के बाद वर्ब आएगी ought, mister Bhalla said extra information है। द अवार्ड जिनके बारे में मिस्टर भल्ला ने कहा है ओट टू बी रिस्ट्रिक्टेड, इनको रिस्ट्रिक्ट की करने देना चाहिए, लिमिट में कर देना चाहिए, कम कर देना चाहिए। Have a transparent selection process, और अवार्ड्स के लिए क्या आई है, हैव आई है, और awards have a transparent selection process, एक ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन प्रोसेस होनी चाहिए, पारदर्शी, ये कहा इन्होंने भल्ला जी ने। Awards and prizes recognise achievement, ये जो अवार्ड्स और प्राइज ना, प्राइज होते हैं ना, ये रिकॉग्नाइज करते हैं अचीवमेंट। रिकॉग्नाइज का मतलब होता है रिस्पेक्ट देना, किसी को एडमायर करना, तारीफ करना, ये लोगों की अचीवमेंट को देखते हैं, पहचानते हैं। But in science and medical research की बात करें, they are also mean to spur, इनका एक मतलब होता है कि स्पर, स्पर का मतलब किसी को इनकरेज करना कि वो कुछ करे, स्पर मतलब इनकरेज समवन, परसुएड समवन। इनका मतलब होता है कि यंगर साइंटिस्ट को स्पर करे टुवार्ड्स लोफ्टियर इमेजिनेटिव गोल, ताकि ये जो यंगर साइंटिस्ट हैं वो काम कर सकें किसकी तरफ। लोफ्टियर का मतलब देखो पहले तो अच्छा वर्ड आ गया लोफ्टियर। लोफ्टियर का मतलब होता है बड़ा ही विशाल, जो अच्छा लगे, बहुत साइज में बड़ा हो, इमेजिनेटिव, इमेजिनेशन से भरा गोल हो, क्योंकि साइंस तो ऐसी चीज़ है भाई, देखो आइंस्टाइन वाइंस्टाइन के बस की थी ये साइंस, और कुछ साइंटिस्ट ही हुए हैं, तो ये एक इनकरेज करते हैं ये अवार्ड ताकि यंग साइंटिस्ट काम करें इस फील्ड में। अगर आप अवार्ड ही नहीं दोगे, ये नहीं करोगे, काम ही नहीं करेगा। पहले ही बड़े मुश्किल होता है साइंस की फील्ड में काम करना, बाकी सब में तो देखो मेहनत करके बताएगा कि स्पोर्ट्स में ये कुछ बेंचमार्क सेट होते हैं, पर साइंस में बड़ी दिक्कत होती है। तो कह रहे हैं जो बड़ा बिग और इमेजिनेटिव गोल है, ये लोगों को इनकरेज करता है हासिल करने में, ये जो अवार्ड्स देते हैं हम, नहीं दोगे कोई काम नहीं करेगा। अनलाइक इन स्पोर्ट, कह रहे हैं अनलाइक इन स्पोर्ट, अगर स्पोर्ट की बात ना करें मतलब स्पोर्ट्स की तरह नहीं है ये, लाइक इन स्पोर्ट मतलब स्पोर्ट्स की तरह है, अनलाइक इन स्पोर्ट मतलब स्पोर्ट्स की तरह नहीं है। कौन से अवार्ड? साइंस के अवार्ड बताएगा अभी। स्पोर्ट्स और इवन gallantary awards, और यहाँ तक कि जो वीरता अवार्ड दिए जाते हैं फौजी वगैरह को जो दिया जाता है, परमवीर चक्र वगैरह, ठीक है, पुलिस वालों को, तो ये जो भी है gallantary awards, जो वीरता के अवार्ड्स दिए जाते हैं, करेज दिखाने के अवार्ड दिए जाते हैं, जहाँ पर इन अवार्ड्स के लिए बता रहा है ये वेयर लगा के, जहाँ पे रिलेटिवली आसान होता है डिफाइन करना एक सेट ऑफ बेंचमार्क एंड एक बेंचमार्क सेट करना। बेंचमार्क का मतलब होता है कुछ आपने एक लेवल सेट कर दिया कि ये है तो ये अवार्ड मिलेगा आपको, मेडल लेके आओ ओलंपिक में मेडल ये मिलेगा। तो जहाँ पे एक बेंचमार्क सेट करना, कसौटी सी सेट करना, मतलब ठीक है, एक लेवल सा सेट करना आसान होता है। And confer medals on achiever आसान होता है, एक बेंचमार्क सेट करना, और आसान होता है to confer medals on achiever. Confer का मतलब होता है गिव, ऑन लगती है इसके साथ हमेशा प्रीपोजिशन, ठीक है, और मेडल देना अचीवर्स को, कन्फर का मतलब देना आसान होता है। अनलाइक इन स्पोर्ट्स, अब आई है ये लाइन, अब तक खत्म नहीं हुई थी, कोमा से कोमा अभी तक चल रही है। Scientific research is open ended, तो कह रहे हैं स्पोर्ट्स की बजाय स्पोर्ट्स की तरह नहीं है, अगर इसको छोड़ दें स्पोर्ट्स को जहाँ पे आसान होता है, साइंटिफिक रिसर्च एक ओपन एंडेड है। ओपन एंडेड का मतलब पता है क्या होता है? ओपन एंडेड, बहुत मतलब जिसकी कोई यूँ है लिमिट नहीं है, मतलब पूरा ओपन एंडेड और सर्किट है, सर्किट है ऐसे सर्किट लॉन्ग लंबी कहानी है ये तो, बहुत ज़्यादा लंबी ओपन एंडेड है, पता नहीं कब मिलेगा किसको क्या अवार्ड मिलेगा, ठीक है, लंबा चलेगा खेल, पता नहीं कब किसी को कब कोई रिसर्च हो जाए और कब जाके आगे जाके किसी की पुरानी रिसर्च के कारण उसको अवार्ड मिल जाए, तब तक वो साइंटिस्ट रहे ना रहे, ऐसे देखा गया है, ठीक है। तो कह रहे हैं एक ओपन एंडेड और सर्किट इस चीज़ है साइंटिफिक रिसर्च, बड़ी घुमावदार रिसर्च है। एंड एज द हिस्ट्री है, जैसे कि हिस्ट्री बताती है साइंस की, रिवील करती है, हिस्ट्री ऑफ साइंस की वो है रिवील, रिवील मतलब सामने लाती है कि ये जो पंचुएटेड बाय लकी ब्रेक्स, तो कह रहे हैं एज द हिस्ट्री है ना जो साइंस की रिवील, ये पंचुएटेड है लकी ब्रेक्स। पंचुएट का मतलब कहता है फुल स्टॉप नहीं लगाते, इंटरप्ट कर देना बीच में किसी चीज़ को। जैसे मैं कहूँ वो कोई स्पीच दे रहा था और पंचुएटेड बाय अप्लोज, बीच बीच में तालियां बजती थी, तारीफ होती थी, तो ये जो पंचुएटेड है रुक रुक कर इसको लकी ब्रेक्स के कारण ही कुछ मिलता है इसको। पंचुएटेड का मतलब जो ये एक पंचुएटेड का मतलब ये भी हो सकता है, हम नोटिस करने के लिए कुछ कोमा वगैरह लगा देते हैं कि अब फुल स्टॉप लग गया, सेंटेंस खत्म हो गया, किसी चीज़ पर जोर डालना। तो कह रहे हैं ये तो बीच बीच में लक्की, किसी का लक काम कर गया तब तो ये मिल गया, नहीं तो ना सही। तो ये कह रहे हैं ये बड़ा ही ओपन एंडेड काम है, वो आसान है, बाकियों में अवार्ड देना, बेंचमार्क सेट करना स्पोर्ट्स में। ये पॉसिबल है ट्रेन करना टैलेंटेड यूथ को ओलंपियंस के लिए और इंटरनेशनल क्रिकेटर्स के लिए, क्रिकेटर्स को टैलेंट ये क्या कहते हैं ट्रेन करना आसान है। But impossible to create an Einstein और चंद्रशेखर। वाओ, और इम्पॉसिबल है एक आइंस्टाइन और चंद्रशेखर क्रिएट करना, मतलब इन्होंने साफ साफ तारीफ कर दी, साइंस मुश्किल है, स्पोर्ट्स खेलने आसान है। चलो, ऑलमोस्ट एवरी नोबल लॉरिएट, अगर बात करें, अब ये कहेगा भाई ये जो तुम अवार्ड ख़त्म कर रहे हो इसके ऊपर कोई बात करेगा। ऑलमोस्ट एवरी नोबल लॉरिएट, हर कोई जो नोबल के फील्ड में जिसको नोबल अवार्ड मिला, लॉरिएट का मतलब जिसको मिला है अवार्ड, रिकॉग्नाइज किया गया, जिसे अवार्ड दिया गया किसी फील्ड में। इन द मॉडर्न एरा, इस मॉडर्न युग की बात करें तो इसकी वर्ब है नोबल लॉरिएट की, हैज़ वोन, जीत चुका है कई सेकेंडरी प्राइजेस, सेकेंडरी का मतलब छोटे रैंक के प्राइजेस जो पहले नोबल प्राइज जीतने से पहले उसे मिले होंगे। And recognition in their early career, और उसको रिकॉग्निशन मिली है, रिस्पेक्ट मिली है अपने शुरुआती करियर में मिली है, ठीक है, बाद में जाके वो नोबल प्राइज़ हासिल करा है, छोटे मोटे प्राइज़ मिलते रहे हैं उसको, कब जाके देख वो नोबल विजेता बन गया, ठीक है। अगर आप पहले से ही छोटे मोटे साइंस के अवार्ड ख़त्म कर दोगे और उस आदमी को ही बीच बाहर कर दोगे, क्या पता वो आगे जाके बड़ा साइंटिस्ट बन जाए। शुरू में ही आपने उसके अवार्ड ख़त्म कर दिए, उसका खेल ख़त्म कर दिया, उसको पहचानने से मना कर दिया, रिकॉग्निशन देने से मना कर दिया, तो आगे जाके वो क्या तो रिसर्च करेगा और क्या। यही तो कह रहे हैं, छोटे मोटे अवार्ड वाले भी कई बार आगे जाके नोबल प्राइज़ विनर बन जाते हैं। आप किसको हटाओगे, किसको निकालोगे, क्या करोगे। तो ये कह रहे हैं वेरियस सेकेंडरी प्राइजेस मिले हैं, रिकॉग्निशन मिली है इनको अर्लियर करियर और एवरी ईयर हर साल मिली है। There is a much debate, और इसकी भी बहुत सारी डिबेट होती है on who was omitted as, उतनी डिबेट उस पर होती है on the person who won.
ठीक है। और ये debate, there is as much debate, बहुत ज़्यादा डिबेट, उतनी ही डिबेट होती है on who was omitted as, जिसे एक्सक्लूड, ओमिट का मतलब होता है ओमिट कर दो, एक्सक्लूड कर दो, ओमिट निकाल दो, 2.3 में 0.3 ओमिट कर दो, 2 बच गया। तो ये क्या कह रहे हैं, ओमिट जिसे निकाल दिया गया, एक्सक्लूड कर दिया गया, और जो पर्सन है वो जीता गया, उतनी डिबेट उस पर होती है, जो जीतता है उतनी डिबेट उस पर होती है जिसे ओमिट किया वो क्यों बाहर हुआ। बड़ा मुश्किल होता है नोबेल प्राइज़ देना, ठीक है, कौन बाहर हुआ है, कहते हैं वो भी अच्छा ही था, ये था वो था, तो कह रहे हैं इस पर भी बहुत डिबेट होती है, जो निकला है बाहर उस पर उतनी डिबेट होती है, जो जीता है उस पर जितनी होती है। रिकॉग तो मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। Recognising early career potential will remain fraught with subjectivity. ये पहचानना early career potential, early career potential का मतलब है आपने पहले से ही पहचान लिया कि इसमें इतनी कैपेबिलिटी है, आगे कुछ नहीं कर पाएगा। ये फ्रॉट विद, फ्रॉट विद का मतलब किसी चीज़ से भरा होना, डिफिकल्टी से भरा होना। ये किससे भरा हुआ है? सब्जेक्टिविटी से भरा हुआ है। सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव होने का डिफरेंस समझो। एक तो आप सब्जेक्टिव पेपर देते हो, ऑब्जेक्टिव पेपर ऑप्शन वाला, वो अलग चीज़ है। एक सब्जेक्टिव का मतलब होता है फुल ऑफ फीलिंग्स, इमोशन। उस जज ने ना फैसला सब्जेक्टिव होके सुना दिया, मतलब फीलिंग में आके समझा दिया। वो जो वाला जज है वो ऑब्जेक्टिव होके फैसला लेता है। ऑब्जेक्टिव का मतलब रीजंस के ऊपर, कानून के ऊपर, जितने सबूत हैं उसके ऊपर, ठीक है। तो ये भरा हुआ है भाई सब्जेक्टिविटी से, इमोशन से भरा हुआ है। इसका पहले से ही किसी का करियर का पोटेंशियल पहचान लेना। And with fewer awards on offer, और जो आप बहुत कम अवार्ड देने चाहते हो ना, कुड प्रोवोक, ये प्रोवोक कर सकता है। प्रोवोक का मतलब होता है भड़काना, इंसाइट कर सकता है, increase discontent, could provoke increased discontent, dissatisfaction, dissatisfaction बढ़ जाएगी, ठीक है। करें आगे, ठीक है। कह रहे हैं will remain with subjectivity and with fewer on offer. Contrary to the prime minister vision, contrary का मतलब होता है उसके उल्टा। अगर हम प्राइम मिनिस्टर के जो विजन है इससे कंट्रेरी में बात करें, इसके उल्टा बात करें, तो फीवर अवार्ड्स क्या कर सकते हैं, may actually miss many promising talents. Promising का मतलब होता है जो दिखे, प्रोमिस दिखे, सक्सेसफुल होएगा आगे जाके, तो ये असली में मिस कर सकता है आगे जाके प्रोमिसिंग टैलेंट्स को जो सक्सेसफुल हो सकते हैं। और एम्पलीफाई कर सकता है, एम्पलीफाई का मतलब इंक्रीज करना, एम्पलीफायर साउंड बढ़ा देता है ना। Epaulets to the already decorated, और इंक्रीज कर सकता है एपलेट्स का मतलब जैसे आपने ड्रेस देखी होगी, स्टार लगे होते हैं कुछ फौजी के, यहाँ पे पुलिस के ऊपर बना होता है कोई पट्टी सी डेकोरेशन क्लोथिंग करी होती है उसमें, तो ये कहते हैं उनको और ज़्यादा डेको मतलब अवार्ड दे देगा, उनकी क्लोथ्स पे और ज़्यादा स्टार या कोई रिकॉग्निशन दे देगा, कहते हैं डेकोरेशन बोलते हैं सिंपल इसको। जो ऑलरेडी डेकोरेटेड, जिनको पहले से सम्मान दिया जा चुका है, वही बार बार ना लेने लग जाएँ। अगर आप ऐसे करोगे तो कि मेन मेन ही रखते हैं, मेन मेन फील्ड के लोग रखते हैं, तो उन्हीं को मिलने जगह बार बार, जिनको पहले ही बहुत कुछ मिल चुका है, ठीक है। एम्पलीफाई एपलेट्स का मतलब उन्हीं को, उन्हीं डेकोरेशन होएगी उन्हीं के कपड़ों पे, ठीक है।
Awards cost ministries money, awards की वर्ब है कॉस्ट, ये जो अवार्ड्स होते हैं ये बहुत पैसा लगता है इनमें, कॉस्ट, ठीक है, मिनिस्ट्रीज मनी। अवार्ड्स क्या कॉस्ट करते हैं, क्या कीमत आती है मिनिस्ट्री की, मनी, पैसा लगता है। But the meeting didn't discuss, पर इस मीटिंग ने डिस्कस नहीं किया whether cutting cost was a factor in the rationalisation. क्या कॉस्ट कटिंग जो आप कर रहे हो ये फैक्टर है, ये एलिमेंट है, ये कारण है इस तरह की रैशनलाइजेशन के पीछे, इस जस्टिफिकेशन के पीछे, क्या पैसा बचाना चाह रहे हो? ठीक है, हाँ पैसा तो लगता है। एज इट इज़ अनक्लियर, जैसे कि ये अनक्लियर है, what existing problem the new scheme solve, कौन सी जो प्रॉब्लम एग्जिस्ट कर रही है ये जो नई स्कीम सोल्व करेगी। The centre should reconsider the merits of its proposal, तो सेंटर को रिकंसीडर करना चाहिए मेरिट अपनी प्रपोजल की, गुड क्वालिटी इसमें क्या है, गंदी क्वालिटी क्या है, अच्छी क्या है। मेरिट्स का मतलब यही होता है एडवांटेजेस, इस प्रपोजल के एडवांटेज क्या है, इसको फिर से रिकंसीडर करना पड़ेगा, कौन सी इससे प्रॉब्लम सोल्व होने वाली है। I hope you will understand everything. चलिए, जो जो वर्ड्स इंपॉर्टेंट आए थे उसे मैं टेलीग्राम पे लिख दूँगा, ये ये इंपॉर्टेंट आए थे, आप फिर से उसे गूगल पे सर्च कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, और हमारी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, the selection campus, अब लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सभी चीज़ों का। ठीक है बच्चों, थैंक यू।